नमस्कार दोस्तो मेरा नमे समय और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल टेक्निकल समय दोस्तो आज हम बात करेंगे लाइट फिटिंग के बारे में दोस्तो जब भी हम मकान बनाते हैं उसमें मेन काम होता है लाइट फिटिंग का अगर आपका इलक्रिशन बहुत अच्छा है और अच्छी नौलेज रखता है तो आपको फिटिंग में कोई परेसानी आने वाली नहीं है तो दोस्तो अगर आपका इलक्रिशन मतलब इसको नौलेज कम है तो आप उसमें नुकसान उठा सकते हैं वो नुकसान कैसे उठा सकते हैं तो दोस्तों फिटिंग में मैं काम होता है वायरिंग का यानि कि तार का अगर आपने वायरिंग अच्छी लगाई है और आपके एलेक्टिरिशन को घ्यान नहीं है कि कहां पर कितने लोड की मतलब कितने लोड पर कितने अमें की वायर लगेगी तो आप नुकसान उठा सकते हैं तो दोस्तों यहां पर मैं बात कर रहा हूँ लोकल वायर और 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 जिनल वायर की अगर आप मतलब जैसे आपका ऐसी लगाऊ वायर ऐसी पर आपने मतलब वहां पर 1.5 mm की वायर लगा दिया ऐसा नहीं है कि ऐसी नहीं चलेगा ऐसी तो चलेगा लेकिन कुछ टाइम बाद वो गरम होकर बर्न हो जाएगा जल जाएगा तो दोस्तों यहां पर आपको चाहिए कि अगर आपका ऐसी का अलग पॉइंट है तो वहां पर कम से कम डाई mm वायर आपको लगना चाहिए अधरवाइस उसे कम वायर आप वायर लगाते हैं तो वो गरम होगा और आपकी लाइट भी जाएगा और वो जल भी जाएगा तो दोस्तों यह ध्यान रखने वाली बात हैं जैसे पंका है लाइट है इन पर आप नॉर्मल डेड़ एमेम एक एमेम से भी इनको चला सकते हैं लेकिन जहां आपको यह मतलब पावर के पॉइंट हैं वहाँ पर नहीं तो फोर एमेम लगाएं तो दोस्तों आपको चाहिए कि आप वायर जैसे अगर आप वायर लोकल भी लेते हैं तो कोई परेशानी नहीं है आप लोड के हिसाब से वायर लगाएं जैसे जहां पर यतना लोड है उसके हिसाब से लगाएं local हो चाहे original हो और दोनों वायर चलेंगे कोई परेशानी आपको नहीं आएगे क्योंकि इस से पहले भी जो building है बनी हुई होती थी उनमें aluminium वायर लगता था जो आज कल की पुरानी building कहीं आपने देखे होगी वहाँ पर अब भी आपको मिल जाएगा तो दोस्तो अगर आपका electrician अच्छी knowledge रखता है तो आपको कोई परेशानी नहीं आने वाली है और अगर आपका electrician को knowledge कम है तो यहाँ थोड़ी सी आपको परेशानी हो सकती है तो दोस्तो इन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए matter यह नहीं है कि आप अच्छी high से high quality के wire लगाए आप normal भी लगा सकते हैं लेकिन उसको load के साफसे लगाए तो आपको अपनकी wiring में कोई भी परेशानी नहीं आएगी तो दोस्तो इसके अलावा फिर भी आपका कोई comment हो तो आप इस वीडियो को नीचे comment करें हम उसका जवाब देनी की पूरी कोशिस करेंगे तो दोस्तो आसा करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इसे like करे, share करे और चैनल पर पहली बारे चैनल को subscribe करना ना भूले मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई